साथियों, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा अपने चैनल ज्ञान एंड नॉलेज में आप सबका अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। आज का जो विषय है, शीर्षक है, तारन शब्द है और ये बहुत ही संवेदनशील और बहुत ही गंभीर विषय है। इस पे आप पूरी परिचर्चा अवश्य सुनें। इसमें पुलिस का बड़ा ही निष्पक्ष और तटस्थ तथा यथार्थ दृष्टिकोण रख, रखा गया है, जो अनुभव और प्रैक्टिकल के ऊपर ही आधारित है। और जितने भी भ्रम हैं इस संबंध में, जो ये चौपाई है, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी आदि आदि, इसके सारे भ्रम तोड़ने का प्रयास किया गया है। साथियों नमस्कार। साथियों, आज जो वार्ता होगी वो एक शब्द पे होगी, जो आज करंट अफेयर्स का भारत देश में सबसे ज्वलंत और चर्चित शब्द चल रहा है, ताड़न। तो देखिए, भारतीय संविधान भी इस बात को विशेष वरीयता देते हैं, भारतीय संविधान, कि अपनी क्षेत्रीय भाषा और अपने क्षेत्रीय संस्कृति को प्रत्येक व्यक्ति को अवश्य समझना चाहिए और इस पे जागरूकता भी रखना चाहिए। तो इसी पे पूरी भारत की राजनीति भी एन कैन प्रकरण काफ़ी वर्षों से चल रही है और आज कल तो बिल्कुल आ, मतलब एक अंगारे के रूप में चल रही है, जिसे बुंदेलखंड की भाषा में कहा जाए। तो मैंने आज इस शब्द को चुना है क्योंकि मैंने एक अभी ब्लॉग बनाया था, जो विशेष चौपाई है उसके कुछ अंश को छूने का प्रयास किया था डरते डरते। लेकिन जो हमारे भाई, अब जब हम यूट्यूब में काम करते हैं तो हम यूट्यूबर कहलाते हैं और यूट्यूबर की विशेष गुणवत्ता यही है कि जो चर्चित टॉपिक हो या शीर्षक हो उस पर ज़रूर प्रकाश वो डाले अपनी योग्यता के अनुसार, जिससे उसके जो सब्सक्राइबर हैं वो सुने और एक अपनी विचारधारा बनाएं। और विचारधारा तो से ही ये दुनिया चल रही है। आज तक जो प्रगति हुई है वो विचारों का ही एक केंद्रीकरण है। अब विचार क्या है? विचार तो आज आठ अरब आबादी है, प्रत्येक व्यक्ति का अलग अलग विचार है। किसी का सकारात्मक विचार हो सकता है, किसी का नकारात्मक विचार हो सकता है। इन्हीं दो शब्दों में, पॉजिटिव और नेगेटिव में ही पूरी दुनिया संचालित है। ना तो इस दुनिया में कोई जाति है, ना कोई इसमें धर्म है, ना कोई संप्रदाय है। सिर्फ एक सकारात्मक को चाहे आप धर्म कह लीजिए और नकारात्मक सोच को चाहे आप अधर्म कह लीजिए। और ये प्रत्येक प्राणी में है, कुमति और सुमति, ये रामचरितमानस कहती है। और भाई जब ताड़न शब्द है तो श्री रामचरितमानस और प्रभु राम जी की परिचर्चा तो होगी ही, क्योंकि काहेरी नलनी तू कुमलानी, तेरे ही नील सरोवर पानी। तो भाई अगर हम कमल की चर्चा करेंगे तो पानी की चर्चा और तालाब की चर्चा तो अपने आप ऑटोमेटिक वे में हो ही जाएगी।
निसंदेह इसको सुनकर आप लोगों को आनंद ज़रूर प्राप्त होगा और जो छोटा मोटा ज्ञान है और जो भ्रम चल रहा है। देखिए, भ्रम तो इतनी बड़ी चीज़ है कि महाभारत के जो सबसे बड़े महारथी थे भीष्म पितामह, भीष्म जो है भ्रम के पर्याय थे, क्योंकि उनको आशीर्वाद प्राप्त था कि वो इच्छा वर, इच्छित वरदान उनको प्राप्त था कि अपनी इच्छा के अनुसार ही मरेंगे। इसी भ्रम में जो है दुर्योधन को ये विश्वास था कि जीत हमारी ही होगी। तो ऐसा भ्रम मत पालिए कोई भी, चाहे श्री रामचरितमानस के जो पक्ष में बोल रहा है वो भी और जो विपक्ष में बोल रहा है वो भी। इस शब्द को मैं क्षेत्रीय भाषा में ही समझा, समझाने का प्रयास कर रहा हूँ और बोलचाल की भाषा में, जो व्यवहारिक भाषा है, विशेषकर उत्तर प्रदेश और बुंदेलखंड की। और ये एक बड़ा संयोग है कि मेरा जन्म स्थान तो चित्रकूट के पास मानिकपुर है और फिर जो परवरिश हुई है वो उरई बुंदेलखंड में हुई है और जो हमारा कर्म क्षेत्र रहा है वो अयोध्या और लखनऊ रहा है, सुल्तानपुर। तो मतलब अवध क्षेत्र में हमारा ज़्यादा समय बीता है, तो अधिकतर क्षेत्रीय भाषाओं को बोलचाल में सुनने को और बोलने का मौका भी मिला है। अब मेरा परिचय यह है कि मैं वर्ष उन्नीस सौ बयासी तिरासी में पुलिस सेवा में आ गया था और सबसे पहले सब इंस्पेक्टर के लिए पास हुआ तो मुरादाबाद पीटीसी फर्स्ट, जो सबसे बड़ा कॉलेज है लख उत्तर प्रदेश में, ट्रेनिंग कॉलेज, वहाँ पर मैं पहुँचा और इस शब्द को मैंने पहली बार गौर से वहीं पर सुना था। देखिए, एक थोड़ा आपकी ज्ञान भी बढ़ा दें, ज्ञान एंड नॉलेज तो हमारे चैनल का नाम ही है। तो भाई नाम ही जब हमने हमारे चैनल का ये है ज्ञान एंड नॉलेज, जो हमारे मतलब एक सदस्य हैं उन्होंने यही नाम हमको बताया, वही रखा हमने। तो थोड़ा आपको ज्ञान भी बढ़ा दें कि पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज में जो सबसे बड़े ट्रेनर होते हैं वो दीवान जी होते हैं और वो दीवान जी मतलब हेड कांस्टेबल, और वो सिपाही को भी ट्रेनिंग देते हैं। और जो हमारे सबसे सीनियर पद है, मतलब सबसे महत्वपूर्ण पद है भारत का, जिसको आईपीएस कहते हैं, और उनको भी वही ट्रेनिंग देते हैं। ट्रेनिंग के लिए कोई अलग से वो नहीं है, वो तो बात अलग है कि वहाँ अब डीजी साहब भी पोस्ट हैं, मतलब मतलब जो वहाँ के प्रधानाचार्य हैं वो डीजी साहब के स्तर के अधिकारी हैं, लेकिन जो ट्रेनर हैं, जो ट्रेनिंग देते हैं, विशेषकर आउटडोर की, और जिसमें हम लोगों को विशेष रूप से राइफल चलाना और दौड़ना, खेलना, कूदना आदि सिखाया जाता है, या पुलिस ट्रेनिंग जो होती है जिसे ट्रेनिंग कहा जाता है, भाई आउटडोर और इंडोर, इंडोर में पढ़ाई लिखाई होती है और आउटडोर में ये सारे कार्य होते हैं फिजिकली। तो उसके जो ट्रेनर हैं वो दीवान जी होते हैं और वो दीवान जी के कुछ पैड शब्द हैं पुलिस में। पुलिस में वो शब्द या मिलिट्री में वो शब्द पैड हैं, वो अंग्रेज़ों के टाइम भी बोले जाते रहे, आज भी बोले जाते हैं, उससे पहले भी बोले जाते थे और आगे भी बोले जाते हैं। वो एक तरह से ट्रेनिंग शब्दावली है।
तो मैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास से एमए की डिग्री प्राप्त करने के बाद सेलेक्ट हुआ था। और जब मैं वहाँ पहुँचा तो जो हमारे उस्ताद थे मतलब हमारे हेड कांस्टेबल दीवान जी साहब, जो हमारी टोली के इंचार्ज थे, उनने जब हमारा रहन सहन और हमारा जो फ़ील्ड वर्क है वो देखा तो उन्होंने कहा, हमने तुम्हें ताड़ लिया है, तुम यार नौकरी वोकरी नहीं कर पाओगे। उनके यही शब्द थे, मेरे कानों में आज तक हैं कि हमने ताड़ लिया, तुम इतने ढीले ढाले आदमी हो कि तुम नौकरी बड़ी मुश्किल से कर पाओगे तुम। अब मैंने सोचा कि मैं दूसरे किसी का क्यों उदाहरण दूँ, जो शब्दावली उन्होंने हमसे यूज़ की है, हम वही उदाहरण रखें सबके सामने तो शायद लोग बाग अच्छी तरह से समझ जाएँगे इस चीज़ को, और ये विवाद ख़त्म हो या समाप्त हो या कुछ नरम पड़े या इस तरह की ए, मतलब कलह नहीं होना चाहिए। ये कलह चल रही है देश में और उत्तर प्रदेश प्रांत में, ये कलह अच्छी बात नहीं होती। जहाँ कलह होती है वहाँ भी सुंदरकांड ने कहा है कि जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना और जहाँ कुमति वहाँ विपत निदाना। तो ये तो नीतिगत बात हुई। तो इससे स्पष्ट है कि रामचरितमानस महान नीतिगत शास्त्र भी है, अध्यात्म के साथ वो नीतिगत शास्त्र है। अब यही हम लोग धोखा कर लेते हैं, क्योंकि क्या कहा जाता है कि उसमें राम जी और सीता जी का सिर्फ चरित्र है, तो चरित्र की अवधारणा हमारे मन में, मस्तिष्क में बैठ जाती है। ये बात कोई नहीं समझ पाता कि वो वास्तव में नीति शास्त्र है। अभी देखिए, एक भाई जब मामला ज्वलन चल रहा है तो अब ज्वलंत ही प्रसंग रखे जाएँगे आज की तारीख में। देखिए भाई, किसी को बुरा लगे या भला लगे, हमारी टांग आंग मत खींचना। हम रिटायर्ड आदमी हैं और रिटायर्ड पुलिस वाले हैं, तो सुन सुन लेना, अच्छा लगे तो कमेंट करना, और अगर नहीं, अगर अच्छा लगा है तो भी कमेंट करना, हम प्रत्युत्तर जरूर देंगे सबका, जो भी, जिससे कम से कम विचारों का एक संकलन हो और विचारों से ही मंथन होता है। वही समुद्र मंथन जिससे सारी चौदह रत्न निकले, उन्हीं चौदह रत्न जिसके पास होते हैं वही व्यक्ति इस दुनिया में सबसे प्रबल व्यक्ति माना जाता है या प्रबल राष्ट्र माना जाता है। चलिए फिर वो विषय बदल जाएगा, लेकिन मंथन होना जरूरी है। मतलब किसी भी विषय पर विचार और सत्संग होना जरूरी है। बिन सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई। अच्छा, अब हम मूल विषय पे आते हैं। आप हजरतगंज चौराहे में लखनऊ से निकलिए, जो सबसे बड़ा चौराहा है हजरतगंज। भाई हम दूसरे देशों की और प्रदेशों की क्यों बात करें जब हमारी राजधानी में ही इतना बड़ा चौराहा है। अब वहाँ पे दिन भर पुलिस रहती है और वहाँ बड़े-बड़े अधिकारी भी रहते हैं और वो चेकिंग करते हैं।
और अपार भीड़ जब रेड लाइट होती है तो सारी गाड़ियाँ रुक जाती हैं, और जब ग्रीन लाइट होती है तो भार भार नए लड़के तो एकदम बिल्कुल तीव्र गति से चलते हैं। देखिए, बात हम बहुत सरल भाषा में कर रहे हैं और अपनी बुंदेलखंड वाली भाषा है थोड़ी हमारी, उसको थोड़ा हो सकता है किन्हीं किन्हीं को समझने में और कुछ तेज भी कभी कभी बोल जाते हैं तो उसको आप क्षमा कीजिएगा। तो वहाँ पे जो पुलिस अधिकारी और कर्मचारी होते हैं वो उस भीड़ में क्या करते हैं, जरा आप बताओ भाई। सर्च करते हैं ना, इंग्लिश वर्ड बोले ना, सर्च करते हैं ना, रैकी करते हैं ना, ताड़ते हैं। क्या करते हैं वो? ताड़ते हैं। उनके साथ रह के हमने भी बहुत चेकिंग की है लखनऊ में। निशातगंज जब रहे तो निशातगंज में भी बहुत चेकिंग की, बहुत चालान किए। तो भैया सौ अगर मोटरसाइकिलें निकलती हैं तो सौ में थोड़ी हम लोग ताड़ पाते हैं, ताड़ तो एक को ही पाते हैं। मतलब कुल मिला के हम उस ट्रैफिक व्यवस्था को अच्छा बनाने के लिए ताड़ते हैं, नज़र रखते हैं और उसको देखते हैं, संभालते हैं। वही है इस चौपाई में ढोल गंवार शूद्र पशु नारी। शूद्र को तो आज हमने अपने चैनल के आधार पे हमने बड़ा विचारण किया और इसका सही शब्द पाया कि वास्तव में जो पक्ष और विपक्ष दोनों लोग शूद्र शूद्र शब्द डिबेट में कहते हैं, वास्तव में बुरा लगता है। ये हमारी, हमारा विचार है, सबके विचार अलग अलग हो सकते हैं। अब कई तो पार्टियों के अध्यक्ष साहब भी शूद्र शूद्र कह रहे हैं कि हम शूद्र हैं। अरे नहीं, ऐसी मतलब भाव अच्छा रखिए, भाव के साथ आप फिर किसी को कुछ भी बुलाइए, गाली भी कई लोग बड़े लोग देते हैं तो अच्छी लगती है, तो कोई आदमी बुरा नहीं मानता, लेकिन उनका भाव अच्छा होता है। तो भाव अच्छा रखेंगे तो किसी को कोई बुरा नहीं लगेगा। लेकिन आज से मेरी समझ से भारतीय संविधान में इस शब्द को समाप्त करके कर्मयोगी शब्द दे दिया जाए, क्योंकि वास्तव में जो परिचर्चा चल रही है उसमें जैसे हमारे बैकवर्ड भाई साहब हैं, सभी लोग हैं, जिसमें विश्वकर्मा साहब हैं और हमारे प्रजापति लोग हैं, ये सब कर्मयोगी हैं, ये भारतीय समाज के कर्म योद्धा हैं। पंडित जी क्या करेंगे? पंडित जी ने किसी महल, किसी महल को बनाया आज तक? ठाकुर साहब ने किसी मंदिर को बनाया क्या आज तक? सब बातें बड़ी बड़ी करते हो, हैं? अरे भाई, कम से कम जिसकी योग्यता है, इसीलिए कहा जाता है, गीता में यही कहा गया है कि अपना धर्म और अपने कर्तव्य का पालन करो। तो भाई सभी लोग अगर अपने अपने धर्म और कर्तव्य का पालन इस समाज में करते रहेंगे तो इस देश का विकास होगा, समाज का विकास होगा। सबके धर्म के अनुसार कर्म बटे हुए हैं। तो आज से कर्म योगी कहा जाए, शूद्र शब्द हटा के। सभी लोग इससे अगर सहमत हों तो हमको कमेंट करके बताइए और इसको जन जागृति करिए। वास्तव में जिस पे विवाद हो उस शब्द में संशोधन करना चाहिए। देखिए भाई, तुलसीदास जी की जो चौपाइयाँ हैं उनका तो बहुत मैथमेटिकल सिस्टम है, आप एक शब्द एक मात्रा नहीं हटा सकते। इस रहस्य को मैं फिर कभी बताऊंगा कि कितना बड़ा ये आध्यात्मिक और सामाजिक ज्ञान ही नहीं है श्री रामचरितमानस में, सिर्फ़ नीति नहीं है। इतना बड़ा मैथमेटिक्स बढ़ा है भाइयों कि कोई आदमी विश्वास ही नहीं कर सकता। उस पर अगर हम विवेचन करने बैठ जाएँगे तो बहुत बड़ा विवेचन हो जाएगा कि वास्तव में ये मैथमेटिक्स का सबसे, दुनिया का सबसे अजूबा और अनूठा शास्त्र है। ये शब्द महाराष्ट्र और राजस्थान वगैरह में बहुत प्रचलित है। हम लोगों के इधर तो उत्तर प्रदेश में गुंडा एक्ट की कार्रवाई कहते हैं और जिला बदर कहते हैं। कोई भी जो क्षेत्रीय गुंडा होता है, पुलिस उसका चालान करती है और डीएम साहब उसको जिला बदर कर देते हैं। मतलब उस पर नज़र रखी जाए। किसके किसके लिए? उसकी आपराधिक गतिविधियों की रोकथाम के लिए। जो मतलब कैसे नज़र रखेगी पुलिस, तो उसके लिए ये व्यवस्था बनाई गई है। इसमें कोई प्रताड़ना नहीं है, कोई दंड नहीं है, कोई उसे मारा पीटा नहीं जाता, ना उसको कोड़े लगाए जाते हैं, ना लाठी बरसाई जाती हैं, सिर्फ उस पर नज़र रखी जाती है। और वो भी कहाँ? पुलिस थाने से दूर जिला बदर कर दिया जाता है, मतलब उस जिले से बाहर। अब तो भाई समझ में आ गया ना, ताड़ना से ही तड़ी पार है, तो अब तो स्पष्ट हो गया ना, अब तो कोई भ्रम नहीं रहा ना। तो इन्हीं आपराधिक अपराधियों की आपराधिक गतिविधियों से बचाने के लिए तुलसीदास जी का भाव है इस चौपाई में। इस रहस्य को, इस गूढ़ता को जन जन को समझना होगा। और मैं तो आज दावे के साथ कह सकता हूँ कि श्री गोस्वामी तुलसीदास जी को या तो ईश्वर शक्ति का अंश प्राप्त था, या फिर भाई ये किसी परम शक्ति ने ही इस श्री रामचरितमानस को लिखाया है। ऐसा मेरा तो दृढ़ विश्वास है। इसलिए नहीं कि ये बहुत अच्छा लगता है या इसमें राम जी की चरित्र या सीता जी का चरित्र का विवरण है, नो, इसमें मैथमेटिकल्स बहुत बड़ी चीज़ है। ये पूरा गणितीय शास्त्र समझो इसको। एक एक चौपाई, एक एक दोहे का बहुत रहस्यमयी गणित है भैया जी। मैथमेटिक्स जिसे कहा जाए कि आप लोग समझ नहीं सकते, फिर विषय बदल जाएगा, इसलिए आज हम चर्चा नहीं करेंगे। किसी शुभ दिन इस विषय पे भी चर्चा करेंगे, अवश्य करेंगे। अब देखो भाई, हम अपने प्रसंग पे लौटते हैं और ये हमारा जो दृष्टिकोण है वो पुलिस की 36 साल का अनुभव है। कोई भी नेताजी और कोई भी जनता के व्यक्ति समाज के किसी जाति और हर संप्रदाय के घर के अंदर नहीं गए होंगे। पुलिस वाला हर आदमी के, हर संप्रदाय और जाति के घर के अंदर तक जाता है और जब तक वो सर्विस में रहता है तब तक ना तो उसके लिए कोई पंडित जी हैं, ना कोई उसके लिए मुस्लिम भाई हैं, ना कोई ईसाई भाई हैं और ना ही कोई कर्मयोगी मतलब शूद्र जी हैं। वो सबको एक नज़र में देखता है, एक लाठी से हाँकता है, तब वो क्षेत्र को कंट्रोल कर पाता है, वरना नहीं कर पाए। रोज पिटे, रोज मुजामत हो पुलिस की, लेकिन पुलिस वाला बहुत ही समझदार होता है। मैं तो ये कहूँगा कि पुलिस वाले एक योगी होते हैं, इसलिए नहीं कि मैं पुलिस की नौकरी में मैंने सर्विस की है। वास्तव में आप किसी अच्छे अधिकारी को देखिए, अभी चार पाँच दिन पहले पूर्व डीजी श्री सुलखान सिंह साहब का भी इसमें कमेंट आया था। वो कमेंट भी विचारणीय है, मैं उनका आदर करता हूँ, उनका सम्मान करता हूँ। मेरे वो पुलिस अधीक्षक रहे हैं आगरा में, मैं व्यक्तिगत रूप से भी उनसे मिला हूँ और टच में हूँ। वास्तव में वो श्री रामचरितमानस और गीता के सिद्धांत पे ही उन्होंने पूरी नौकरी की है, मैं ये भी आपको दावे के साथ कह सकता हूँ। और उनका जो कमेंट आया है वो वास्तव में सभी के लिए विचारणीय है, उस पर विचार अवश्य होना चाहिए। अब देखिए, मैं वो विवादित या चर्चित चौपाई को मैं श्री रामचरितमानस को सामने रख के ही पढ़ रहा हूँ, जिससे एक भी शब्द कहीं ऐसा ना हो कि गलत हो जाए। ढोल, गंवार, शूद्र, पशु, नारी, सकल ताड़ना के अधिकारी। तो ढोल तो आप समझ ही गए कि ढोल को जब बजाया जाता है तो उसको पहले भैया जी गर्म किया जाता है, उसके चमड़े को, तब आवाज़ अच्छी निकलती है। किसी भी आप उससे पूछ लीजिएगा बैंड वालों से तो वो बताएंगे, और नहीं तो पुलिस में एक बहुत बटालियन होती है मिलिट्री में, पुलिस में, आप उनसे पूछ लीजिए, इसमें कौन सी शर्म की बात है। तो और उसकी तानें कसी जाती हैं, तो भाई आप नज़र रखेंगे और उसको देखेंगे ठीक से, तभी तो अच्छी आवाज़ आएगी, नहीं तो आवाज़ सुर ही नहीं मिला, मिला पाएगा। अब हो गया गंवार। गंवार देखो हर जाति में है, हर धर्म में है, हर संप्रदाय में है, सभी में गंवार होते हैं। अब शूद्र साहब आए, तो शूद्र सब ही विवादित विवाद है। तो शूद्र को तो हमने, शूद्र शब्द को तो हमने अब कर्मयोगी बना दिया है, और कर्मयोगी का महत्व ही बता दिया है आपको कि खजुराहो के आलीशान और चित्रकारी और शिल्पकारी के अनूठे नमूने न किसी बुंदेला ठाकुर साहब ने बनाए, न किसी चंदेल साहब ने बनाए, और न ही किसी पंडित जी ने बनाए। वो हमारे शिल्पकार ने बनाए, जिनको आज की दृष्टि में शूद्र में रखा जा रहा है, तो वो कर्मयोगी हो गए हैं। अच्छा ये बताओ, आपका घर बना होगा छोटा सा, तो क्या आपने कारीगर को फ्री छोड़ दिया होगा? जो भी इंजीनियर होंगे, इंजीनियर भी होते हैं, फिर जूनियर इंजीनियर होते हैं, तो क्या बड़ा इंजीनियर जूनियर इंजीनियर को टोकता नहीं है? क्या स्वतंत्र छोड़ देता है? अरे सीधी व्यवहारिक बात करूँ ना भाई। अब देखिए, पुलिस वाला अगर निष्ठुर नहीं होगा और कड़क नहीं होगा तो वो जनता की समस्या का समाधान नहीं कर पाएगा। भाई कड़क तो रहते ही है, ऐसो थाना अध्यक्ष से सभी लोग, नेताजी लोग तो सभी लोग डायरेक्ट परिचित ही हैं। एक सिक्के के दो पहलू हैं, थाना अध्यक्ष और नेताजी विधायक जी, एक सिक्के के दो पहलू। जनता को वो भी देखते हैं सीधे रूप से और जनता को वो भी देखते हैं, लेकिन नेताजी नम्र होते हैं, विनम्र होते हैं और अपने बहुमत वोट को देखते हैं, और जो थाना अध्यक्ष होता है वो अपनी व्यवस्था को देखता है कड़क रूप से, इसलिए कड़क निर्णय लेता है। तो हम भी जो है सही वो करेंगे। अच्छा पशु है, गाय बहुत अच्छी है, दूध देने जाओ लात मार देती है, तो क्या करते हो, रस्सी बांधते हो कि नहीं बांधते हो?
हैं? मानते हो? अब भाई जो समस्या आई वो नारी जी की आई। तो मैं तो ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि रामचरित मानस ऐसा ग्रंथ है, ऐसा महान ग्रंथ है पूरी दुनिया का। हम तो वेद को भी, वेद जो सबसे बड़े ग्रंथ हैं, मतलब कहना नहीं चाहिए, इतना ही कहना अपराध हो गया हमारा, लेकिन कहना पड़ेगा। अब भाई पुलिस वाला अगर किसी अपराधी को जेल नहीं भेजेगा तो वो अपने कर्तव्य का पालन नहीं करेगा। हम तो कह रहे हैं कि वेद, भागवत, गीता सब रख लो और एक तरफ श्री रामचरितमानस रख लो, जिसमें महिला शक्ति का जितना सशक्तिकरण का जितना ध्यान श्री रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने, देखिए लिखे सब किसी न किसी व्यक्ति ने ही है। चलो भगवान ने ही मान लिया कि लिख लिए, गणेश जी ने लिख लिए, हम मान लेते हैं, लेकिन जितना अच्छा प्रतिरूपण महिला शक्ति का श्री रामचरितमानस में है, इतना मैं तो कह सकता हूँ कि दुनिया के किसी साथ में नहीं, क्योंकि आज सब यूट्यूब पे और सब जगह पे मौजूद है। मैंने श्री आ, मतलब मैं किसी दूसरे धर्म के शायद शास्त्रों का नाम नहीं लूँगा, विवाद का विषय नहीं बनाऊँगा, मैं अपने विषय को ही, अपने उसको ही लूँगा। मैंने वेद को भी पढ़ा है, श्री गीता जी को भी पढ़ा है और श्री हनुमान चालीसा को भी पढ़ा है, रोज़ पढ़ता हूँ। लेकिन जितनी महिमा नारी शक्ति की और नारी प्रेरणा की और नारी जागृति की और नारी नीति की जितनी अच्छी विवेचना श्री रामचरितमानस में है, इतना किसी हमने शास्त्र में न पढ़ा है, न ही मैंने अनुभव किया है। मैं पक्ष और विपक्ष के सभी मान्यवर महोदयों और जो संभ्रांत लोग हैं, जिन्होंने जो इसमें समालोचना कर रहे हैं, जो इसमें कटाक्ष कर रहे हैं, चाहे वो बिहार जी के गणमान्य हों या उत्तर प्रदेश के गणमान्य व्यक्ति हों या जो भी निंद निंदा कर रहे हों, या देखिए श्री रामचरितमानस को जला दिया गया, वास्तव में ये असंवैधानिक कार्य है और अपराध है और इसकी भर्त्सना प्रत्येक व्यक्ति को करना चाहिए। देखिए, यदि आप भर्त्सना नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब मध्यकाल में जो नालंदा विश्वविद्यालय में 9 लाख किताबें और पांडुलिपि जलाई गईं तथाकथित रूप से, तो क्या आप उस उस मध्यकाल को सपोर्ट कर रहे हो, मध्यकाल की उस घटना को? अगर आप उसको कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, आप धन्यवाद के पात्र हैं, आप शुक्रिया हैं। फिर भी आप उस देश में रह रहे हो, रह रहे हो और जीवन यापन कर रहे हो, किसी ने आपका अनादर नहीं किया, नहीं। और वो भी वहाँ उस समय नालंदा विश्वविद्यालय में बौद्ध साहित्य का ज्ञान जला दिया गया। ज्ञान, आप समझें, ज्ञान एक एक किताब या एक कृति किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं हो सकती, एक धर्म वाले के लिए नहीं हो सकती, किसी को भी अच्छी लग सकती है। श्री रामचरितमानस में तो श्री मुस्लिम भाई लोग इतने प्रकांड हैं, इतने विद्वान हैं कि क्या हिंदू क्या उसकी विवेचना कर सकता है। मैंने सुना है उनकी डिबेट को, मैंने सुना है उनके ज्ञान को, मैंने सुना है, मैं उनको आदर करता हूँ। मैं आज भी इस बात को दावे के साथ कह सकता हूँ कि रहीम दास जी से अच्छा और अभी तक गीत हमें सुनने को नहीं मिले। तो क्या कह सकते हैं इसके लिए, हैं? तो जो भारत में रह रहा है वो भारतीय है। हाँ, इसमें क्या विवाद का विषय है? मैं आज बहुत सरलता से दो लोगों से प्रश्न कर रहा हूँ। अगर मेरे इन दो प्रश्नों का कोई भी महानुभाव सही उत्तर दे दें, जो नकारात्मक सोच के हैं, जो निंदा कर रहे हैं, तो मैं उस दिन से ये शब्द कहना बंद कर दूंगा कि रामचरितमानस महान ग्रंथ नहीं है, और मैं इस पे विचारण करूंगा। फिर जिस तरह से एक पुलिस इंक्वायरी होती है या इन्वेस्टिगेशन होती है या तफ्तीश होती है, मैं विवेचना करूंगा। मैंने अपने 36 साल की नौकरी में 5000 इन्वेस्टिगेशन की हैं। मैं इस दावे के साथ कह रहा हूं, मैं इस तथ्य की भी इन्वेस्टिगेशन ही कर रहा हूं एक तरह से, और जो आप सुन रहे हैं वो इन्वेस्टिगेशन के तथ्य ही सुन रहे हैं। क्योंकि पहले हमारे कागज़ माननीय न्यायालय जाया करते थे, जिनमें कई बार मुझे माननीय हाई कोर्ट में जाना पड़ा उन कागज़ों को लेके। अब मैं जनता की अदालत में अपनी बात रख रहा हूँ। जनता की अदालत फैसला करेगी मेरी बात को सुन के। और सुनिए सभी लोग भाई इसको, और गहनता से सुनिए। आज का जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है और जो मैं दावे के साथ कर रहा हूँ कि श्री रामचरितमानस में जो ज्ञान या विद्या या एक इंटेलिजेंसी ये पुरुष को प्राप्त हुई है या महिला को प्राप्त हुई है, सारे प्रसंगों का आप चिंतन करें, मनन करें और फिर हमको आप बताएं कि जैसे ईश्वर रावण को जो आ, मतलब शक्तियां दी थी वो ईश्वर ने ही दी थी। कुछ शक्तियां भगवान शिव ने दी और कुछ ब्रह्मा जी ने दी थी। उसके तप से, उसके तपस्या से उसको प्राप्त हुई थी। तो उसी तरह हम ये जानना चाहते हैं कि श्री रामचरितमानस में ज्ञान, इंटेलिजेंसी, बुद्धि, बुद्धिमत्ता पुरुष को प्राप्त हुई है कि महिला को प्राप्त हुई है। एक तो प्रश्न ये हो गया। जरा दिमाग लगाइए साहब इस प्रश्न में। और मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमारे जो और भी पूज्य गणमान्य लोग हैं वो भी इसका उत्तर दें, हमको कमेंट के द्वारा बताएं। मैं उन, उनके उत्तर को उन्हीं के रूप में अपने चैनल के द्वारा सबको बताऊंगा, ये भी मेरा दावा है। दूसरा प्रश्न और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो श्री सीधे सीधे भगवान प्रभु श्री राम जी से है। राम जी के व्यक्तिगत जीवन में एक बहुत छोटी समस्या और बहुत बड़ी समस्या आई थी, बहुत छोटी और बहुत बड़ी, बहुत ही बड़ी। तो उसके निराकरण के लिए और उसके पथ प्रदर्शन के लिए उन्होंने किस आचार्य से, किस संत से, किस राजा से, किस ऋषि से, किस मुनि से, किस पंडित से, किस क्षत्रिय से, किस शूद्र भाई से, किस वैश्य भाई से, किससे सलाह ली थी कि हमें इस समस्या के समाधान के लिए क्या करना चाहिए। अगर ये दो रहस्य श्री रामचरितमानस के अगर आप बता दें तो मैं अपने शब्दों को वापस ले लूँगा और मैं अपने नाम को, राम प्रताप मेरा नाम है, मैं राम शब्द हटा दूंगा। ये भी मैंने दावा कर दिया।
अगर कोई इन दो चीज़ों के सही उत्तर दे दे, क्योंकि ताड़न शब्द का अर्थ तो मैंने बहुत सरल भाषा में आपको बता दिया कि सर्च करना, नज़र रखना, सीख देना और क्वेरी करना, रैकी करना आदि आदि शब्द हैं। तो इसमें कोई विवाद का विषय नहीं है। मैंने हर चीज़ का आपको बता दिया एनालिसिस करके। अब विवाद करना है किसी को, अगर लड़ना है तो तो लड़े लड़ेगा, वो तो अलग बात है, लेकिन विवाद का विषय नहीं है। और श्री रामचरितमानस को जलाना तो लाखों करोड़ों लोगों के आत्मा में कुठाराघात है। और जितना भी ये भ्रम है और जो विवाद है, वो इन्हीं दोनों क्वेश्चनों के उत्तरों में ही समाहित है। पूरी रामचरितमानस का निचोड़, पूरी रामचरितमानस का सार, और जो भी किसी भी के मन में जो भ्रम सालों से चला आ रहा है, बताइए, जब देश स्वतंत्र हुआ था तभी से ये समस्या आ गई थी। ये अंग्रेजों के द्वारा बोई हुई समस्या है, जिसके अब कांटे हम लोगों को काटना पड़ रहे हैं। इसको सभी मिलकर दूर करो। ये बहुत एक निंदनीय कार्य है और निंदनीय समस्या है। ये शर्मसार कर रही है पूरे देश को, और जो षड्यंत्रकारी हैं वो हमको बहुत आ, मतलब उस नज़र से देख रहे हैं, अवसर की तलाश में हैं कि किसी तरह ये संगठित न रह सकें, ये देश का विकास न हो सके, ये देश कहीं ऐसा न हो कि नंबर वन बन जाए, इसमें आपस में भिड़ा दो। अरे पहले छापा जो मशीनें थीं वो अंग्रेज़ों के पास ही थीं, तो हो सकता है कि इसमें छल या षड्यंत्र के द्वारा मिसप्रिंट किया गया हो जानबूझ के, ये भी षड्यंत्र हो सकता है। इस षड्यंत्र को दूर करना है। और इन दो चौपाइयों में ही प्रभु श्री राम जी की महिमा छिपी हुई है, उनका आदर्श छुपा हुआ है और उनकी मर्यादा भी छुपी हुई हैं, जिनके कारण हम उनको मर्यादा पुरुषोत्तम कहते हैं। और श्री रामचरितमानस का वो महान इसमें ज्ञान छिपा हुआ है, जिस ज्ञान को हमारे जब अंग्रेज़ों ने हमारे भारतीयों को मजदूर बना के, एक गुलाम बना के विदेशों में, फिजी में, इंडोनेशिया में आदि आदि कई देशों में भेजा और जीवन यापन के लिए, तो वो क्या ले गए? एक तो चना ले गए अपने साथ में, सत्तू ले गए और साथ में श्री रामचरितमानस की छोटी सी एक बुक ले गए। और वो बुक आज भी वो अपने घर में विदेशों में सुरक्षित रखे हुए हैं। मेरे भतीजे और भाई लोग कई विदेशों में हैं, वो इस दास्तान को बताते हैं कि आज ईश्वर की दया से वो सब भारतीय सरसब्ज हैं और बिल्कुल राम नाम को वहाँ उच्चारण करते हैं सुबह सुबह। तो राम के ऊपर क्या राजनीति करना, जिनसे राजनीति निकलती है आप उन्हीं के ऊपर राजनीति कर रहे हो। अरे भगवान कृष्ण से बड़ा कोई कूटनीतिज्ञ है और आप भगवान कृष्ण से ही कूटनीतिज्ञ चलो करो।
तब तो फिर कबीरदास जी की वही उक्ति याद आती है कि एक अचंबा देखा रे भाई, ठाड़ा सिंह चरावे गाई। देखिए, ये चौपाई बार बार सब लोग पढ़ रहे हैं और बार बार इस पर कटाक्ष कर रहे हैं, लेकिन इस चौपाई का जो मूल प्रसंग है, दोहा नंबर अंठावन सुंदरकांड का, काटही पई कदरी फरही कोट जतन को सींच, विनय न मान खगेश सुन डांटई पई नव नीच। अब इसमें भी कह दो कि साहब नीच कहा हमको, नीच किसी उनने ऐसा थोड़ी है कि नीच ब्राह्मणों में नहीं होते, नीच क्षत्रियों में नहीं होते, नीच वैश्य में नहीं होते, नीच शूद्र में नहीं होते, या नीच किसी अन्य संप्रदाय के लोगों में नहीं होते, सभी में होते हैं। ये तो एक सीख है, नीति है, सीख दी है, और वो भी किसने कहा है? समुद्र ने कहा है। ये भी समुद्र के शब्दावली हैं, और जो ढोल गंवार शूद्र पशुनारी है वो भी समुद्र का ही कथन है। समुद्र एक अपराधी था। अब माननीय सर्वोच्च न्यायालय के रूप में श्री राम जी थे, ये राम जी युवराज थे, और उस टाइम जो तीनों शक्तियां हैं, कार्यपालिका, न्यायपालिका और व्यवस्थापिका, मतलब भारत के माननीय महामहिम राष्ट्रपति महोदय, व्यवस्थापिका में माननीय प्रधानमंत्री महोदय और न्यायपालिका में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय, तीनों अंगों की शक्तियां एक राजा में विलीन होती थीं। तो राम उस समय युवराज हैं, और भाई तुलसीदास जी ने तो भगवान ही माना है और भगवान ही हैं दशरथ नंदन, हम तो दशरथ नंदन के रूप में ही मानते हैं। खैर चलिए, तो उसमें समुद्र अपराधी है, और अपराधी जब अपना बयान देता है पुलिस को, तो पुलिस उसी रूप में उस बयानों को लिखती है अपनी केस डायरी में, मुकदमे की, इन्वेस्टिगेशन की, जिस शब्दों में वो अपराधी या जिस क्षेत्रीय भाषा में वो बताता है। ऐसा नहीं है कि उसने बताया हिंदी में या ब्रज भाषा में या अवधी भाषा में, और पुलिस वाला या पुलिस इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर उसको इंग्लिश में लिख दे या उर्दू में लिख दे या हिंदी में लिख दे या संस्कृत में लिख दे, ऐसा नहीं है। वो जिस भाषा में बोलेगा उसी भाषा में हम लिखते हैं, लिखने का प्रयास करते हैं और लिखते भी हैं। तो भाई आप समझ गए ना, तो ये समुद्र का उच्चारण है। तो समुद्र का उच्चारण अगर गोस्वामी तुलसीदास जी ने उसी रूप में किया है तो भाई उनका क्या अपराध है, क्या अपराध है? जरा आप किसी लेखक राइटर से पूछिए ना, तो वो भी बताएंगे समालोचना करके। अब रामचंद्र शुक्ल साहब महोदय माननीय होते तो मैं जरूर पूछ लेता, क्योंकि उनसे अच्छे समालोचक भारत में कोई हिंदी साहित्य में नहीं हुए हैं, आचार्य श्री रामचंद्र शुक्ल साहब। तो चलिए, आज राम से, रामचंद्र से राम प्रताप की पर चर्चा आप लोगों ने सुनी और अच्छा, मुझे जहाँ तक भ्रम हटाइए, भ्रम हटाइए। भ्रम में जो आदमी जिंदा रहता है कि वो फिर भ्रमित ही रहता है। तो भ्रम का वातावरण ना करें स्थापित, एक सिर्फ़ एकेश्वर पे विश्वास करें और राम अनंत हैं, अखंड हैं और अविरल हैं और श्री रामचरितमानस तो पावन गंगा का मानस मानस सरोवर है, ये तुलसीदास जी ने कहा है। तो चलिए हमारे चैनल से अवश्य जुड़ें और इसी तरह की परिचर्चा में भाग लें। एक तरह से आप लोग भी भाग ले रहे हैं, मैं आपका भी पक्ष रखता हूँ और एक सही नीति बनाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद जय हिंद जय हिंद।